Rampur में भारतीय किसान यूनियन श्रमिक जनशक्ति की जिला महासचिव सिराज अहमद ने स्वास्थ्य विभाग से ज्ञापन देकर मांग की थी कि उनके गाँव तारकपुर भोट में कैंप लगाया जाए, डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियों की जाँच की जाए। सिराज अहमद की उस मांग पर आज स्वास्थ्य विभाग की टीम उनके गाँव तारकपुर भोट पहुँची और उनके गाँव में कैंप लगाया गया। काफ़ी लोगों की जांचें भी की गई। तो वहीं जिला महासचिव सिराज अहमद क्या कह रहे हैं, देखिएगा इस रिपोर्ट में।
मेरा नाम मोहम्मद सिराज है। मैं जिला महासचिव भारतीय किसान यूनियन श्रमिक जनशक्ति से। हमने एक ज्ञापन दिया था जिसमें डेंगू को लेके शिकायतें थी, टाइफाइड मलेरिया की शिकायतें थी। उसमें लगातार सीएमओ साहब को ज्ञापन दिया गया था। उसमें सीएम सीएमओ साहब ने हमारे ज्ञापन पे सुनवाई करते हुए जाँच भी कराई गाँव की, सर्वे कराया गया, उसमें जो भी दवाई ववाई भी छिड़की गई और उसी चीज़ को लेके आज कैंप लगाया गया। उसमें लगभग पैंतीस जांचें हो गई और उसमें कुछ मरीज़ ऐसे भी आए थे जिन्हें और पेट के दर्द की दिक्कत थी या और कोई खांसी वगैरह की दिक्कत थी, बलगम के टेस्ट होने के, तो डॉक्टरों की टीम ने पूरी ने उन्हें जानकारी दी कि तुम चमरावा हॉस्पिटल आओ और जो भी दवाई देने की है वहाँ से दिलवाई जाएगी और एक्सरा वगैरह या कुछ भी होने का वो डिस्ट्रिक्ट से कराया जाएगा। तो इसमें पूरी सीएमओ साहब की टीम ने पूरा पूरा हमें सहयोग करा और हमारे ज्ञापन पर संज्ञान लेते हुए तत्काल एक्शन करा गया। इसमें हम बहुत बहुत उनका धन्यवाद करते हैं और ठीक तरीके से सुनवाई हुई। तो इसमें हम किसानों की मांगों को लेकर हमेशा उठाते रहे हैं और आगे भी उठाते रहेंगे। जो भी शिकायत होगी उसे बढ़ा बढ़ाते रहेंगे आगे।
कुछ पेशेंट डेंगू या मलेरिया के निकले अभी तक नहीं।
अभी कोई नहीं निकला, जांचें करी गई हैं पैंतीस, जिसमें कोई भी अभी ऐसा मरीज नहीं पाया गया जिसे डेंगू या टाइफाइड आता।
ऐसे जैसे।
सब ठीक हैं और उसमें कुछ मरीज ऐसे भी आए गाँव के जिसके पेट में दर्द था या खांसी की दिक्कत है, तो उसके लिए डॉक्टरों की टीम ने जानकारी दी उन्हें कि तुम हमारे हॉस्पिटल आओ चमरवा और वहाँ दवाई दी जाएगी, जांचें करी जाएँगी बलगम वगैरह की है जो भी है। और अगर डिस्ट्रिक्ट जाने के हैं, कोई काम डिस्ट्रिक्ट का होगा तो बोले वो भी हम करा के देंगे। पूरा पूरा सहयोग डॉक्टरों की टीम का है।